नमस्कार दोस्तों ये बैफिर आपका स्वागत है हमारी कंपनी में ABEL हमारे ब्राइंड को एबल भी कहते हैं ये आप स्क्रीन पर देखिए हाई डम भकट हैवी डूटी लोडर आरम हैवी डूटी पिलर के साथ फांडेशन और चैसेस इसमें इस्ट्रा पंप लगा हुआ है दोस्तों ये लोडर 14 फुटका है और हाईवा डंपर लोड करता है आपको पूरी जानकरी देंगे वीडियो में बने रही है जैसे कि आप सबसे पहले बात करेंगे इसकी हाइट के बारे में ये हाईवा डंपर लोड रहा है बड़े-बड़े हाईवा बरता है 15 इंची का 15 इंची का तो इसका पिलर है जिसकी चोड़ाई ये पिलर रखी 15 इंची है जैसे हलके लोडर उनकी चोड़ाई किसी में 7 इंची भी आती है और 5 इंची भी आती है लेकिन यह 15 चाड़े 15 चाप पिलर है और इसमें हैवी डूटी लोडराम लगा हुआ है और हैवी डूटी क्रेडल के साथ हाइडम बकट लगी हुई है यह हाइवा डंपर लोडर भरने के लिए आती हुत्ताम है छेंटर लगे हुए इसमें दो तो यह हो गए इसको बोलते हैं लिफ बढ़ जाती है यह हमारा मॉडल एबी टू है दोस्तों आप स्कीन पर देख रहे हैं पीसे कांट्रवेट बॉक्स लगाओ है यह हमारा है यह हमारा मॉडल है इसमें लंबी चैसिस भी आती है अगर कस्टमर चाता है कुछ डिसकॉंड लेना या कुस कॉस्क्ष्क्टिंग क ना ख़रता है कि आपको कैसे क्वालिटी चाहिए क्या लगवाना है किसा काम करवाना है यह हमारा मॉडल है यह मॉडल अबी टू है दोस्तों कि इसमें मॉडल यह बन भी आता है उसमें अगर यह बकट नहीं लगईगी आगे वबली हार्डम बकट तो यह मोडल एबी यह और इसमें अगर हम बकट लगा देंगे हाइडम बकट तो फिर मोडल AB2 के लाएगए इसका आप यह हमारी ब्रैंडिंग है यह हमारा लोड़र आरहम है कितने हैविडूडी प्लेट लेगे हो यह 25 जिन की प्लेट है यह बहुत हैविडूडी काम हो रखा है इसमें यह लोकल म प्लेट है यह यह आप देखिए यह 25 एम मोडी प्लेट है इसका ड्रेट मुकाबला बड़े-बड़े बैकलोडरों से है 76 पावर को जो बैकलोडर आते हैं उससे मुकाबला है इसका आखिर में फिरस की प्रैस की बात करेंगे पहले आपको सारा समझा दो अब जैसे नेट अच्छी कंपनी के भी आते हैं और लोकल भी आते हैं जैसा यह अक्षी अकफिटी और दरेकिए है इसका पंप है ये हेटालिक पंप टैंक हमने दिया है इसमें लग से जो इसकी स्पीड को बढ़ाता है दोस्तों आप टैंक पहले पीसे आता था इसको हमने शिफ्ट कर दिये आगे इस टैंक को लेगाने का ये फायदा है ये बड़े मोडोस में जो हमारा बड़ा लोडर आता है यानि कि बारा सु किलो माल उठाने वाला जो लोडर है उसमें ये टैंक लगाना मेंडेटरी है जरूरी है अगर आप छें सिलेंडर का बड़े वाला लोडर ले रहे हैं हाइवा लोडर जो कि 1200 किलो माल उठाएगा तो फ़र ये टैंक लगाना जरूरी है अब इस टैंक का आप स्टैंड देखिए कितना हैवी डूटी स्टैंड है कहीं दिये कोई कटोती नहीं करी गई है ये इसका चैसेस फ्रेम है ये एक्स्ट्रा सपोर्ट फ्लेट्स की लगाई गई है लोडर की क्वालिटी को पूंट से परिपूंट किया गया है दोस्तों फिल्टर बॉड़ी लगी हुई है ब्रीदर लगा हुआ है जैसे लोकर बिनाने बाले यहाँ पर पाइप लगा देते हैं बस ये लेवल गेज लगा हुआ है ये इसका कंट्रोल वाल डिस्ट्रिबूटर है बैस क्वालिटी का इसमें दो लीवर आते हैं दोस्तों ये दो लीवर हैं एक दो एक तो लोडराम को अप्लेट करेगा आप उड़ डाउन करेगा दूसरा जो है बकट के स्रेंडर को खुलेगा चैसिस देखिए आपको इतनी जबर्दस चैसिस बनाई गई है और पीछे का जो कंट्रोल विट बॉक्स है वो अपनी रेंज में अपनी शेडी में सबसे बढ़ा है दोस्तों बारसो केजी लिफ्टिंग के बस्टी के लोडरस में आप फीटा लेकर नाप लीजिए आपको हमारी चीज हर लोडर से बहतर लगेगी चाहे वो लोहे के बात हो शीट की थिकनेस के बात हो माल की थिकनेस के बात हो हैड़ालिक सिलेंडर की बात हो हैड़ालिक पंक की बात हो हेटिए चैसिस की बाएफ और पिलर की बात हो इसके नीचे की फांडेशन की बात हो आप दिखै कि यह फांडेशन इस में सब यह रिफ्ट लगाएगी है कितने हैवि संब कितने यह स्ब्रंडेड निटवॉल्ट्स उ अब नट बोल्ट लोकल भी आते हैं नंबर बे किलो वाले अगर वो कस्टमर ले तो कॉस्टिंग गम हो जाती है पर वो तूटते हैं फिर क्योंकि 14 फिट की हैट पे इसने काम करना है लोकल नट बोल्ट लगाएंगे तूट जाएंगे सारे तो क्वालिटी को समझना बहुत जरूरी है कोई भी खैसला आप लें कोई भी लोडर आप लें जब तक आप प्लान्ट विजिट ना करें जब तक आप लोडर ना लें लोडर लेने के लिए आप संपर्क करें हमारा फोन नमर नट कर लिजिए डबल नाइन ट्रिपल नाइन ं कर वन फोड वन फोग कर दिया लेसिकी कि बबल नाइन ट्रिपल नाइन वन फोग दाखरएंगे सेकंड नमबर है 8384 009010 थैंक्यू वरी मच्छ जय जवान, जय किसान, जय हिन दोस्तों